स्वतंत्र है ऐसी व्यवस्था शासन की, जहां पर भय नहीं हो, और जहां पर कैर बराबरी नहीं हो, जहां पर कोई दबाव नहीं हो, इस समय में देख रही हूँ कि प्रेस पर बहुत दबाव है, बोलने की स्वतंत्रता नहीं है, अभी व्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं है, औ और जहां पर भाईचारा हो, जाती और धर्ब के नाम पर लोगों को बाटा नहीं जाए, तो ये लोगतंत्र है, और इस समय लोगतंत्र के इंशाश्वत मूल्यों पर कुठारा घात हो रहा है, चिंता का विशय है, और तभी हमें लगता है कि लोगतंत्र खत्रे गए, बिल्क क्योंकि जो कारवाई हुई है, जिस तरह से हुई है और जिस जल्दिबाजी में हुई है, उसे तो ये सित हो जाता है, कि सरकार डरी हुई है, भैभीत है देश की संपदा, देश की जनता के लिए है, और अगर वो संपदा, हमारी भूमी, हमारा खनिज, बैंकों वे लोगों के जो पैसे हैं, साधारन जनता के, वो किसी एक वेक्ति, एक द्योगपती के पास चले जाए, तो सवाल उठता है, और ये ठीक रहेगा, उचित रहेगा, किस सवाल का जवाब दिया जाए, लेकिन भाजपा सरकार जवाब देने से कतरा रही है, और जेपीसी की मांग हो रही है, लोग सवाराज्य सवार के सदस्चेव के संभीती बने, उससे भी कतरा रही है, इसलिए हम लोगों के मन में ये प्रश्ट उठ रहा है, ये वो सोच कैसे सकते हैं कि हम OVC का अफमान करेंगे, हमारी कॉंग्रेस की जो बाद विचार धारा है, जिसके प्रती राहूल गान्री जी समर्पित है, वो विचार धारा ये है कि जो पिछड़े हैं, जो गरीब हैं, जो दलित हैं, आदिवासी हैं, उन सब को हम आगे लाएंगे, उन के अधिकार उने देंगे, और ये सब तो हम सवतंतरता के समय से कर रहे हैं, सवाली नहीं ऊठता है, हम तो सोशल जस्टिस, सामाजी इकनियाई वाले लोग हैं, तो ये बहुत ही गलत है, इनका सोचना और इस तरहे का प्रचार करना भी बहुत धिख्भ्रमित करता है जंता अवश्य, एक बहुत बड़ा शून्य बन जाएगा वहाँ पर, क्योंकि राहुल गांधी जी जो सामाजिक, आर्थिक, राजनेतिक विशय है, जो देश हित के विशय है, जनता से संबनती थे, वो रखते थे, उसमें उनका कोई स्वार्थ देश का भला कैसे हो, तरक्की कैसे जो सबसे आखीर में खड़े हुए विक्ति हैं, उनको अब कैसे आगे लाएं, यह सवाल उठते थे, उठाते थे, तो अब जब नहीं उठाएंगे, तो ऐसे लोगों की आवाज कौन बनेगा, वो एक सशक्त आवाज थे, अभी भी हैं, नहीं वो निश्कासित कर दियें, यह जो अभी वो श्रसक्त आवाज, सब कुछ करने के लिए तयार हैं, जो भी गुर्वानी देनी होगी, हम वो गुर्वानी देने के लिए तयार हैं, हम तो फदंत्रता आंदोलन वाले लोग हैं, उस समय भी हमने, हमारे जो पूरवेश्च थे, उनलो ने कुर्वानियां अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है जोस्ट्वेटिफॉर झाल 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 झाल झाल झाल